hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का हमने जो टॉपिक लिया है वो लिया है आपका chemistry का। chemistry में हमने namereaction का टॉपिक लिया है। रिएक्शन आपकी है कैनिजारो अभिक्रिया। कैनिजारो अभिक्रिया क्या होती है, आज सब कुछ हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आपका टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं कि कैनिजारो अभिक्रिया आखिरकार होती क्या है। ठीक है, तो चलिए बात कर लेते हैं वे एल्डिहाइड। कैसे एल्डिहाइड जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु की उपस्थिति नहीं होती है। ऐसे एल्डिहाइड समूह जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित नहीं होता है, उन्हीं की हम किससे करा दे रिएक्शन, सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करा दे तो बनता क्या है भाई, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनेगा या एल्कोहल बनता है। ऐसे एल्डिहाइड समूह जिसमें हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित नहीं होते हैं, ठीक है, उन्हीं की रिएक्शन हम किससे कराएं, सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराएं तो बनेगा क्या, एल्कोहल बनेगा या कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाएगा। ठीक है, तो यही रिएक्शन क्या कहलाती है, कैनिजारो अभिक्रिया कहलाती है, जो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाए और एल्कोहल बनाए। और समूह कैसे हो, ऐसे एल्डिहाइड हो जिनमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित ना हो। ठीक है, तो चलिए ये बात हुई इसकी डेफिनेशन की कि क्या-क्या यूज़ होता है। ठीक है, जैसे खाना बनाने में कुछ प्रोसेस होती है कि क्या-क्या सामग्री यूज होने वाली, तो वैसे ही इस पूरी अभिक्रिया में है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपकी यूज़ होने वाली। तो हम लेने क्या वाले हैं, हम लेंगे आपका फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, H C H O. H C H O. तो इसमें क्या है, इसमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु नहीं है, जैसे सी एच थ्री होता है आपका, मेथिल होता है, ऐसा कोई अल्फा हाइड्रोजन परमाणु इसमें उपस्थित नहीं है। इसमें फॉर्मेल्डिहाइड है जिसका फॉर्मूला सिंपली है एच सी एच ओ, इसमें अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित नहीं है। इसी की हम क्या कराएंगे रिएक्शन, किससे, सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराएं या चाहे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराएं, तो बनाएगा क्या, ये ओ एच निकल जाएगा पहले ही आपका बाहर, ओ एच हम निकालेंगे। ठीक है, तो हम मिलाएंगे क्या, सबसे पहले ये आपका एक एच है तो एक एच लिख लिया। ठीक है, एच कितने हैं टोटल, टोटल चार एच हैं आप देख सकते हैं। ठीक है, दो एच इसमें और सी एच वाला एच चार हो गए। ठीक है, तो पहले हम एक एच ले लेंगे और सी ओ ओ, दोनों सी ओ ओ ले लेंगे और एन ए आपका जो बचा है उसको ले लेंगे। ठीक है, तो आपका एक एच निकल चुका है, अब बचे कितने एच, तीन एच बचे हैं। ठीक है, और एक सी बचा है क्योंकि सी भी दो हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी एच थ्री, क्या हो जाएगा, सी एच थ्री। ठीक है, क्योंकि तीन एच अभी बचे हुए, चार एच थे, एक एच हमने ले लिया H C O N में। ठीक है, तो अब बचेगा क्या आपका सी एच थ्री, ये आपका हो जाएगा C H three O H, बन क्या गया methyl alcohol, C H three O H, ये आपका है मेथिल अल्कोहल। क्या बना आपका मेथिल अल्कोहल आपका बन चुका है। ये है आपका सोडियम फॉर्मेट, सोडियम फॉर्मेट बना पहले आपका, फिर क्या बना मेथिल अल्कोहल।
फॉर्मेल्डिहाइड की क्रिया अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराएं, किससे कराएं, सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराएं चाहे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से कराएं, ठीक है। तो अगर हम सोडियम हाइड्रोक्साइड से करा रहे हैं तो बनेगा क्या आपका, सोडियम फॉर्मेट बनेगा और मेथिल अल्कोहल आपका बनता है, ठीक है। तो यही रिएक्शन आपकी क्या कहलाएगी, कैनिजारो अभिक्रिया कहलाएगी, क्योंकि फॉर्मेल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित नहीं है। और ये बना क्या रहा है देख सकते हैं आप, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाएगा या अल्कोहल बनाएगा। तो भाई अगर आपको कैनिजारो रिएक्शन समझ में आए, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।